घर में पड़ी हुई थोड़ी सी सब्जियों के साथ फ्राइड राइस की रेसिपी लेके आई हूँ। चावल अगर बच गया हो, ठंडा चावल बच गया हो तो उसे इस तरह से आप गरम करके और खा सकते हैं। तो इसके लिए हमने बचा हुआ चावल ले लिया है जो फ्रिज में पड़ा था। अब इससे एक चटपटा सा चावल तैयार कर लेते हैं। तो इस तरह से प्याज, शिमला मिर्च, मटर, थोड़ा सा मटर हम सिंपल लिए हैं, थोड़ा सा हम उसे दरदरा कूट के लिए हैं। हरी मिर्ची, गाजर पड़ा था तो हमने दो चार पीस गाजर का ले लिया है, अदरक ले लिया है, एक हरी मिर्ची ले लिया तीखा वाला। गरम मसाला में सहजीरा है, फूल है, जावित्री है, बड़ी इलायची, काली मिर्च और दालचीनी है और लौंग है। गरम मसाला आप अपने हिसाब से अपने पसंद का ले लीजिए। कढ़ाई में थोड़ा सा हम घी डालते हैं, एक चम्मच। फ्लेम को मीडियम या हाई रखना है। अब हाई या मीडियम फ्लेम पे अच्छी तरह से घी को गर्म करेंगे। एक थोड़ा सा जीरा डालेंगे, हाफ टी स्पून के करीब एक तेज़पत्ता डालेंगे। और जो हमने सब्जी को काट के रखा है उन सब्जियों में से थोड़ी सी सब्जी को हम फ्राइड कर लेंगे। थोड़ा सा हम घी के अंदर हींग भी डालेंगे और जब जीरा हमारा ब्राउन हो जाए उसके बाद बारी बारी से सब्जियों को डालते हुए उसे भून के तैयार करेंगे। तो प्याज, शिमला मिर्च, गाजर डाल देते हैं। इसे अच्छी तरह से मिक्स करते हुए भून के तैयार कर देते हैं। दो मिनट का टाइम देंगे, फ्लेम को हाई रखेंगे। हाई फ्लेम पे इसे अध आधा ही पका के तैयार करेंगे। फुल हमें इसे नहीं पकाना है, हल्का सा आधा पका के तैयार करना है। तो ये हमारा राइस के लिए तैयार हो जाएगा सब्जी। थोड़ा सा मटर है जो हम इसमें डाल रहे हैं, जो साबुत मटर था, जो थोड़ा सा मटर हम इसमें कूट के डालेंगे चावल के अंदर। तो चावल सब्जियों से भरपूर और बहुत टेस्टी सा चावल बन के तैयार होगा। तो एक से दो मिनट का टाइम देंगे, सब्जी को भून के तैयार करेंगे। हल्का सा प्याज का कलर चेंज हो जाए फिर इसे निकाल लेते हैं। ये बिल्कुल तैयार हो गया है, इसे निकाल लेते हैं। अब इसी कढ़ाई में हम चावल को फ्राइड करेंगे। तो इसमें थोड़ा सा घी या तेल कुछ भी डालते हैं। तो हाफ टी स्पून के करीब हम इसमें घी डालते हैं और सारे जीरे को एक तरफ से कर लेते हैं, बीच में कर लेते हैं। घी हमारा गर्म हो गया है तो इसके अंदर गरम मसाला, सारे गरम मसाला को हम डाल देते हैं। गरम मसाला दो मिनट पका लेते हैं जिससे इसका फ्लेवर घी के अंदर आ जाए। हरी मिर्च डाल देते हैं, अदरक डाल देते हैं, हल्का सा उसे भी भून लेते हैं गरम मसाले के साथ साथ में।
उसके बाद जो हमने मटर को कूट के रखा था, उसे डाल देते हैं। हल्का सा इसे मिक्स करते हैं। थोड़ा सा ये पक जाए, उतना हमें इसे मिक्स करके थोड़ा सा पका लेना है मटर को। उसके बाद इसमें हम नमक डालेंगे। स्वाद के हिसाब से जितना चावल और सब्ज़ी हमारा है, उस हिसाब से नमक डालेंगे, मिक्स करेंगे, चावल ऐड कर देंगे। अब इसे मिक्स करते हुए दो मिनट का टाइम देंगे। मटर के साथ अच्छी तरह से इसे मिक्स करेंगे। उसके बाद जो हमारी सब्ज़ियाँ भुनी हुई थी, उसे ऐड कर देंगे। और ये बहुत ही स्वादिष्ट हमारा ये चावल तैयार होता है। और काफ़ी टेस्टी लगता है। आप एक बार इस तरह से बना के देखिए। और इसमें हम हाफ़ टी स्पून से कम गरम मसाला पाउडर डाल रहे हैं, क्योंकि हमने साबुत गरम मसाला भी यूज़ किया है तो थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर हाफ़ टी स्पून से भी कम डाल रहे हैं इसके अंदर। इसे मिक्स करेंगे। आप चाहें तो इसके अंदर मिर्ची पाउडर या धनिया पाउडर इस तरह से भी डाल सकते हैं, लेकिन हमने उन चीज़ों को नहीं डाला है। अब थोड़ा सा इसमें हम सोया सॉस ऐड कर रहे हैं हाफ़ टी स्पून के करीब। इसे मिक्स करेंगे। इसका टेस्ट बहुत बढ़िया आ जाता है। अगर आप सोया सॉस खाना पसंद करते हैं तो एक बार इसमें डाल के ज़रूर देखिए, स्वाद देखिए, बहुत बढ़िया आता है, बहुत मज़ेदार तैयार होता है। अब ये हमारा चावल बिल्कुल बढ़िया सा तैयार हो गया है। एक से दो मिनट का टाइम देंगे इसे भूनने में। अब बस देखिए, चावल बिल्कुल तैयार हो गया है। इसे सर्व करते हैं। आप एक बार इसे इस तरह से बना के देखिए, आपको बहुत टेस्टी लगेंगे। अगर ये टेस्टी लगते हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।